नमस्कार दोस्तों ओल्डेस इंफर यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं उसी तरह में दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊँगा बैस्ट आलमी यानि दोस्तों आप पर्चेज करते हो सिंगनल भी आपके अच्छे होने चाहिए और कम प्राइज का लम्बी ह होना चाहिए तो वैसा ही दोस्तों मैं यहां आपके लिए दो लेकर हूं लेकिन दोस्तों सबसे पहले के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि क्या पैचान होती है उसे कैसे पैचाना जाता तो दोस्तों यहां बात करते हैं इस लम्बी का तो इस लम्बी को दोस्तो में क्या फराकर difference है और दोनों में original LMB कोन सा है और सबसे जाला signal कॉन से LMB में आएंगे तो फुल वीडियो दोस्तों अगर आप वाच करते हो तो आपको बाता चल जाएगा यहां दोस्तों मैं दोनों कि आपको दिखा रहाँ मैं होता है 110 से 120 से 130 तक इस LMB की कोश्ट आ जाती है लेकिन दोस्तों सिंगनल की बात करते हैं तो इस LMB में भी आपके अच्छे सिंगनल मिल जाते हैं और इस LMB में भी आपके अच्छे सिंगनल मिल जाते हैं अब बात करते हैं दोस्तों दोनों में क्या फरक है क्या डिफरेंस है दोस्तो तो यह LMB ऐसे इतनी जल्ली खराब नहीं होती है क्योंकि दोस्तों इसका पीवी से वगेरा बहुत ही अच्छा है अब बात करते हैं दोस्तों LMB ओरिजनल दोस्तों यहां आप यह सोकिट देख रहे हों यह सोकिट अगर आप जैसे मालो कभी भी आप कनेक्टर कस लगाते हो ज तो इसमें यह सोकिट है यह अंदर ही के साथ फिक्स है और यहां अगर इसको खोलोगे तो दोस्तों यह अलग से इसमें सोकिट नहीं यह पूरा ही नहीं निकलेगा क्योंकि दोस्तों यहां इस LMB का जो LMB है उसी के अंदर यह फिक्स है तो दोस्तों यह सब्से बात है और औरिजिनल LMB होगी तो दोस्तो औरिजिनल LMB में ऐसा ही जो सोकेट आप देख रहे हो यह पूरा फिक्स आएगा यानि अलग से आपको इस तरह से सोकेट लगावा नहीं रहेगा क्योंकि यह सोकेट आपको नुकसान दे सकता जैसे अगर आप कनेक्टर खोलोगी तो इस नहीं आया क्योंकि इस में सोकेट नहीं और इस LMB की जो सिंगनल ही है बहुत ही बैस्ट है यह इन्वेटरों के नाम से एटल का LMB है और यह डीडी फिडिस का LMB है तो दोस्तों की कॉलेटिव मैंने आपको बताई यह आपको एक सुद्स एक सो बीस एक सो तीस तक आपको मि मिल जाता है लेकिन अगर में की बात करते हैं तो बात करते हैं तो दोस्तों बैस्ट में एक और आट स्वच्त कराओं आँगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना जरूँ ना बुले चाके आने वाली वीडियो और अपडेट की जानकारी आपको मिले अगर दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ पैच पोछना है कुछ चीज समझ में नहीं आरी तो आप मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हो धन्